जैगरी जी वीडियो को लाइक कीचे चैनल को सब्सक्राइब कीचे और बैल आइकन को प्रैस कर दीजे ताकि जब भी हमने अससेंग वीडियो को लोड करें तो उसका नोट्यूकेशन आप तक तो नत पोच जाए और फिर आप गुरू की महीमा और उनके अनिव को चमतकारों के बारे में सुनें वो भी संगत की जुबानी जैगरी जी आज मैं सब के साथ जो ससंग शेर करूँगा वो हमें वाट्सअप के मादर में से प्राप्त हुआ है हमें भेदी अच्छा लग रहा है कि आप हमें अपनी मैजिकल जन्नी बेज रहे हैं संगत जी ऐसे ही अपने प्यारे प्यारे ससंग हमा ऐसे शेर करते रहे हैं चाहे आप हमें वाट्सअप पर हिंदी में टाइप करके बेजें और फिर नोडबुक में लिख कर या फिर ओडियो रेकॉर्ड करके हमारी आप से सिर्फ एक छोटी सी विंती है जब भी आप अपना ससंग रेकॉर्ड करे तो उसको एक शांत वातावरे में ही रेकॉर्ड करें संगत जी आज का ससंग हमें गुरुबक्त आँटे जी का सुनेंगे और आँटे जी शीमला से हैं और आँटे जी अपना नाम गुप्त रखना चाती हैं जिसका हम दिल से सम्मान करते हैं चलिए आज का ये ससंग हम स्थैंट छ Southeast से आपको भी अपने कई सवालों की जवाब मिंड़ ढें। जिधे सिवझे शुरू करते हैं। jevn जय गुल जै गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, सभी संगत को जै गुरुजी, संगची ये मेरा पहला शुक्राना सत्संग है, मुझसे अगर कोई भी गलती हो तो मुझे गुरुजी इक्षमा करना, संगची आप ये मुझे इक्षमा करना, मुझे नहीं पता गुरुजी से में कब से जुड़े हूं शायद बचपन से बगवान पर विश्वास बचपन से ही था खास कर भोले शंकर पर ब्रत भी गिये पुजा भी यसे आती वैसे की पुजा मैंने प्रभु ने मेरा साथ बहुत दिया है हर पल दिया है जबकि मैं इतने बड़ी भगत भी नहीं थी जानी आती चली जाती और पर हिम्मत कभी कम नहीं हुई लगता था कि कोई साथ है पगवान ने मुझे सब कुछ दिया है जो मैंने सोचा भी नहीं था वो भी दिया है इसके लिए जितना भी शुकराना करूं वो कम है शायद तब भी गुरुजी साथ थे पर पता नहीं चल क्योंकि मेरे बुरे कर्म शायद बहुत जादा थे जुलाई 2013 में अजानक फेस्बुक पर गुरुजी का स्वरूप नजर आया मैसेज था ऐसा मैसेज लगता जैसी मुझे ही बोला जा रहा हो उस वक्त में बहुत परिशान थी बहुत जादा मेरे मन में कोई किन्तू प्रं आते रहे जिसमें गुरुजी बोलते कि तु परिशान ना हो मैं हूँ तेरे साथ मुझे मैसेज पढ़कर रोना आ जाता और अच्छा भी लगता फिर दीरे दीरे यूट्यूब पर मैसेज आने शुरू हो गई जो मैं सोच थी उसका जबाफ फिर सरसंग सुनकर मुझे भी हुए है गुरुजी की जुनने के बाद सबसे पहले जो सतसंग हुआ वो था मेरे बेटी की जौब का लगना वो बहुत टाइम से घर पर ही था और अजानक उसी जौब मिल गी जिसकी मुझे कोई उमीद ही नहीं थी जै गुरुजी शुकराना गुरुजी मैं कई सालों से कहीं बाहर गुमने ही नहीं गई थी कहीं भी नहीं फर गुरुजी की क्रिपा से मुझे जनवरी 24 में गुरुजी ने मुझे ऐसी ऐसी जगा गुमाया जहां कभी मैंने सोचा भी नहीं था और सबसे बड़ी बात संगर जी गुरुजी ने मुझे अपने बड़े मंदिर पुलाया, संगजी जब मैं बड़े मंदिर पहुची तो मुझे ऐसा लग रहा था जैसे सपना हो, विश्वासी नहीं हो रहा था कि मैं मंदिर भी आई हूँ, बहुत अच्छे से दर्शन की, लंगर पर साथ, चाय पर साथ लिया, और मुझे वहां से पॉकेट सरोपी मिला, जै गुरुजी, शुकराना गुरुजी, संगजी मैं दुबारा जल्ली जाना चाहती हूँ, बड़े मंदिर गुरुजी के दर्शन करने, प्लीज गुरुजी मुझे बड़े मंदिर फिर से बुला लेना, और भी सत्संग है संगजी, फर मैं उसे दुसरे सत्संग में सुन गुरुजी हमारी गलतियों को क्षमा करना, हमें अपने जन्नों में जगा देना, अपनी भक्ती देना, अपने क्रिपा देना, हम पर अपना आशिरवाद बनाये रखना, जाने अन जाने में जो हंसी गलतिया हुई हो उसे क्षमा करना, मेरे गुरुजी, मेरी एक विश्य, उ संगत जी अब मैं अपना सत्संग समाप्त करना जाती हूँ जै गुरु जी शुकराना गुरु जी लख लख शुकराना गुरु जी और आप सभी संगत को भी जै गुरु जी अब हम गुरुगाओं से अंटी जी का सत्संग सुनेंगे जै गुरुजी, जै गुरुजी, जै गुरुजी संगत जी, आज मैं अपना सतसंग गुरुजी दी खुकम दे नाल, सब नल शियर करना चान दियां, क्योंकि गुरुजी दे बार-बार मैंनो मेसेज आ रहे सी ये, की शुक्राना कर, शुक्राना कर, ते मैं कही वर सोच दी सी मैं रोज तर शुक्राना कर दिया फिर वी मैंनु गुरु जी कहन दे कि शुक्राना कर, शुक्राना कर फिर किसी सत्संग दे जरिये मनु पता चलिया कि शुक्राना दा की मतलव उन्दा है सो आज मैं गुरु जी दे सत्संग फड़ सामने शेर कर रही है गुरुजी मेरे तो कोई सत्संग कर दे, कोई पूलो जाए, ते प्याइस वनू माफ कर देना, संगर्जी तुसी में माफ कर देना, गुरुजी दा सत्संग, मैं शुड करन तो पहला, मैं गुरु मंत्र भुला चावांगी, ओम नमशिवाय, शिवजी सदासाः, ओम जरनी मैंनू पतानी काक्तो शिरू ही, लेकिन मैंनू याद आन्दा है, कि बहुत सलाव पहला, मेरे वर्क प्लेस दे, मेरे कुलीक, दे कोल गुरुजी दा एक कैलेंडर सीगा, ओमेश अपने डेस ते रख दी सेगी, ते मैं दीख दी सेगी, गुरुजी दा सवरूप, उस सजी होए, बड़े स्टाइलिश गुरुजी एगी है, ति मैं उना देख कि मैंनू एमी लगदा है सीगा कि एट शान पिक्चर दे, शाहकाल दी तरह लगदी है, गुरुजी मैं नेगेटिव एच नहीं, कदी भी सोचे अपने मांच, पर मैंनू शकल वो दादी लगती सी, माफ करना गुरुजी, फिर मैं देख दी सी, लेकिन फिर भी मैंनू कोई गुरुजी ने अपने नाल नहीं जोड़या उस ताइं, फिर उस तो बाद मैं अपनी एक होर फ्रेंड दे कर गई, ति उन्हें मैंनू दस्या कि गुरुजी है चतरपुर बड़े मंदिर छे, ओ ब दस्या कि मेरी बड़ी फनाइंशली, जो मेरी कंडीशन है, काफी इंप्रूव होई हो देना, ते उन्हाने अंदस्या कि उत्ते कोई बड़े वंदर जाओ ता तुसे थानो, ते कोई प्रवच्चन ने दिन्दा, गुरुजी चोले चनी हैंगे, ते उत्ते कोई प्रवच् बिल्कुल भी तुसे चड़नानी, एक तुपका भी चायदा तुसे चड़नानी, तो गुरुजी दिके, बड़ी ते मैं अपने डैडी दे नाल, अपने अंकल जी नाल, बेटे नाल, ते अपने पांजे दे नाल वड़े मंदर गई, तो ते मैं मत्था ठीक किया, उनना दि कर दो, ते उत थे मैं लंगर परशाद किता, उत थे उस टाइम चार लोगी कि कट्टे बैटके कर दे सीगे, वो ज़रूरी नहीं है कि थोड़ा, थोड़े परिवार दे लोगा दे नाली नंबर आवे, ते मैं मेरा बेटा, ते दो लोग होर सीगे, जिनना ने एक ठाली शे पते हैं, आँटी जी एमिर्च नहीं मेरी सरजरी टालने सी, सो गुरूजी दी किरपा दे नाल, बाच्चा मेरी सरजरी होगी, ठीक भी होगी, ते बहुस मैं तो ली देर भी लगा देती, गुरूजी दे मंदर जान चे, फिर मैं गुरूजी दी मत्था ते एक के आई, ते मैंनो गुरूजी ने अनना नी अपने नाल जोड़या सीगा, मैं बहुत विच्विच कदी-कदी वड़े मंदर जान दे सी, बट एदा फ्रिक्वेंट नहीं जान दे सीगी, ते गुरूजी ने मिर्थे किरपा किती, दो जारते हीच, मैं अपनी फ्रेंड दे नाल, सुनना चाहिएँ, असी बड़ी मज़ेदार बात लिए, कि असी जद मैं अपनी फ्रेंड दे नाल आ रही सी, ते असी किसे तो लिफ्ट लित्ती, ते ओवी गुरूजी दे सत्संग दे सीगे, ते उनना ने सानो लिफ्ट दित्ती, ते ओदे चे एक होर कुड़ी जड़ी ओने वी वी लिफ्ट लित्ती, ते ओव सारे रस्ते गुरूजी दा सत्संग साडना शेर कर दे रही, जो सुन कि मैंनो बहुत ही अच्छा लग गया, जद भी मैं बड़ी मंदिर जान दे सी, ते मैंनो पॉजिटिव वाइव सान्दियां सी, ते मैंनो बहुत अच्छा लग जी गुरूजी ने में लेखी मैसेज बेचियां, मैं अवी दसना चान्निया साजन जी, मैं साइन बाबाजी नू बहुत मन दीयां, ते मैं साइन बाबाजी दी पड़ी पकते कियां, ते मैं गुरूजी नो इदास किती, कि गुरूजी, मैंनो मेरे बापा तो लगना करना, ति होन मैं अपने गुरु जी ने तर साई बाबाजी दोना लई जुडी हुई आ ति मैं गुरु जी नो गुरु साई कहन गुरु जी addicted गुरु जी अगर मैं गुछ गलत बूल रही होंगे ति मैंनो माफ कर दे मैं तोड़े सब रूखदेंगे बैटके सारा रिकॉर्ड कर रही हैं, एं मेरा पहला सत्संग गा, गुरुजी ने मनु कही वानी दर्शन देते, ते इतनी रूपच भी मनु दर्शन देते, एक वरी मेरी एक फ्रेंड मेरी वर्क प्लेस ते परशाद लेके आई गुरुजी दा, ते उने मनु किया कि आज मैं परशाद लेके आई हैं, ते मैं अपनी दुझी फ्रेंड नु किया, ओनु भी गुरुजी दियां गला करनी आच्छे हैं लग दियां, ते ओ भी मेरे नाली चले गई, असी परशाद खाके आए में ते गुरुजी बारे दासरी से उनूँ, ते ने चे देखिया एक जोत रूप जोत रूप जोत दितते, जोत रूप जोत रूप जोत दितते, जोत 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 जो गुरु जी दी किलपा मेरे बड़ी बनी उई है मैंनू पता है गुरु जी मेनओ मेरे ड्रीम ज़ाए सीगे फिर मेनू आपने जब फादर नू मेरे फादर गुजरे मेननू लंदर सीगा कि मां बहुत कुछ खो देखता ति मैं अपने पापा तो बहुत प्यार कर दे सी, ति एक दिन मैं सोच री सीगी, कि पता नहीं मेरे पापा किन दातर हो रोंगे, फिर मैंनो सपने चे आया, ति सपने चे मैंनो इंदर खिड़ कीजी एक नजर आई, ओधे चे मेरे फादर सीगे, ति उनना दे पिच्छी एक शिवलिंग सीगा, ति मेरे फपा ने मैंनो किया, कि मैं बिल्कुल ठीटू, फिर उस तो बाद, एक बरी मैं फिर सपना आया, मैंनो अपने फादर दिखी, फिर मैंनो लग्या, मैं फादर किस तरह दे आओ, ओना दर सिर्द बिल्कुल गंजा रहा है, फिर मैं लगिये तर गुरुजी एंगे है ति मैंनो फिर पता चलिया कि गुरुजी मेरे प्योदरों चेंगी है मैं उना देती ही है गिया गुरुजी मेरे गुरुपा है ति गुरुपा मेरते हमेशा अपने चन्नाच रखना खिरपा बढाये रखना जो कोई गलती होगी हो जान ही जो मैं बहुत गलती होगी होगी मेनों आफ़ कर दो पर अपने इस गुडी नू छड़ी होगी होगी मेरे बहुत हेल्स प्रावलम चे भरी है मैं पूरा भीज़वास है गुरु जी पनो बड़े positive message दें दें, मैंनो पूरा यकीन है, कि मैं ठीक हो जाँगे, शुक्राना गुरु जी, हरपल शुक्राना गुरु जी, उन्मै अपने वानी नो विश्राम देनी है, गुरु जी दे, गुरु मंत्र देना, ओम जै गुरु जी जो मेरे तो कोई कलती होगी तो माफ कर देना। संगत जी अगर मेरे तो कोई कलती होगी तो माफ कर देना। जै गुरु जी शुकराना गुरु जी जै गुरु जी शुकराना गुरु जी। अच्छा लगा हो तो आप इस संग को और संगत के साथ जरूर साजा करें जिससे वो भी माराज का दिवे आशिरवाद प्राप्त कर पाएं जय गुरुजी शुक्राने गुरुजी